प्रिय अभिभावकों, प्यारे बच्चों, मैं प्रोफेसर डॉक्टर Manoj Jain आपसे एक अपील करना चाहता हूँ। मुझे ये सुनने और देखने में आया है कि इस कोरोना काल में बच्चे और अभिभावक पढ़ाई के प्रति उदासीन हैं। वह अपने बच्चों को ना परीक्षा दिलवा रहे हैं और ना ही नवीन कक्षाओं में प्रवेश दिलवा रहे हैं, जो कि सर्वथा अनुचित है। बच्चों और अभिभावक इस बात का ध्यान रखें कि एक वर्ष अगर आप पढ़ाई नहीं करते हैं तो अपने जीवन का अनमोल एक वर्ष बर्बाद कर देते हैं। आप एक वर्ष अपने आप की प्रगति को ब्रेक कर देते हैं। आप अपने जीवन में एक वर्ष पिछड़ जाते हैं। आपदाएं, बीमारियां आती और जाती रहेंगी, परंतु हम उनके निदान के बारे में तो सोचें, उनकी सुरक्षा के बारे में तो सोचें, परंतु अपने जीवन का आधार पढ़ाई को हम इग्नोर ना करें, हम ना ही किसी प्रकार से इसको ब्रेक करें। और जो स्कूल कॉलेज की निर्धारित फीस शासन ने निर्धारित की है, आप उसको अवश्य भरें, जिससे कि आपके गुरुजन, संस्थाएं आपके पढ़ाई के प्रति जवाबदेह हों और उच्च स्तर की पढ़ाई सुविधा आपको उपलब्ध करा सकें। मैं आपसे पुनः निवेदन करता हूं कि आप किसी भी प्रकार से इस बात का भ्रम निकाल दें कि हम अपने जीवन में एक वर्ष अगर हम पढ़ाई नहीं करेंगे तो हम इस कोरोना काल से जीत सकते हैं। ऐसा नहीं है। आप अपने आप को बचाव रखिए, जो डॉक्टर्स कह रहे हैं उनकी सलाह मानिएगा और निरंतर पढ़ाई भी करिएगा। क्यों कि हम अपने जीवन में हर कार्य कर रहे हैं, हम कमाई भी कर रहे हैं, हम खान पान भी कर रहे हैं, हम घूम भी रहे हैं, परंतु बच्चों और अभिभावकों को सिर्फ पढ़ाई से विमुख होना उचित नहीं है। मैं आपसे पुनः पुनः अपील करता हूं कि आप अपने परीक्षाएं निरंतर दें, पढ़ाई निरंतर करें और महाविद्यालय स्कूलों की फीस समय पर जमा करें, जिससे कि आपकी पढ़ाई में बाधा ना हो। जय जिनेंद्र, जय भारत।